हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल होम केर फ्रेंड्स आज मैं है अपने इधर के पार्क में गार्डन में आया हुआ हूँ तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी इसका जो व्यू है वो शेयर करूँ और आपको भी आइडियाज दूँ जैसे यहां पे इन्होंने यू खूब सूरत लग रहे हैं तो इसी तरह आप भी लगा सकते हैं फ्रेंड्स और देखिए उपर चंपा का प्लांट है तो इस तरह से डिविजन करके अगर आप लोग भी एक साथ लगाते हैं तो बहुत खूब सूरत लगता है यहां पर आप देखे कि कितना बड़ा प्लां प्लांट है यह मोर पंखी का इल्कुल ऐसी शेप दिविए इसको जैसे क्रिस्मस ट्री को दे रखते हैं ना उस तरह वाली शेप अच्छी सी दे रखें इसको बहुत प्यारी लग रही है कि यहां पर देखे इन्होंने बहुत सारे क्रिस अंति लगाय हुए है देखने में बहुत ही खुब सूरत लग रहे है और यह मैं आपको दिखाता हूं देखिए रोज कितना प्यारा है इनka ऐसे इनोंने बहुत सारे प्लांट लगाय हुए हैं अपर देखे ये इनका प्लांट है चाइनीज फैन पाम का और कितना खुब्सूरत और बड़ा है एक तम बहुत बड़ा है यह देख रहे हैं आप बहुत ही है यह यह देखे फ्रेंड्स इन्हों यहां पर किस तरह से गोला बना रखा है डियूरेंटा से और बीच में फिर फाइकस का प्लांट लगाया हुआ है जो देखने में बहुत प्यारा लग रहा है तो कुछ आप इस तरह कर सकते हैं फिर यहां पर देखिए ऐसी यहां पर इन्होंने बहुत अच्छा इसको एजिं सब्सक्राइशन ले सकें और आप भी उसी तरह का कुछ कर सकें अ कि यह देखें आप कितना प्यारा लग रहा है फाइकस का प्लांट फिर यहां पर देखिए कितना सुन्दर इन्होंने जो है सजाया हुआ है इसको देखिए आई होप आप देख पा रहे हैं बहुत धूप है हां पर देखिए इस तरह से आप लोग भी अपने गार्डन को मेंटेन रख सकते हैं जिससे कि आपका गार्डन बहुत ही प्यारा लगे देखने में और सीजनल प्लांट तो लगा ही सकते हैं सात में साथ पर्मनेन प्लांट भी रगा सकते हैं जो काफी सालों तक चलते हैं देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, कितना सुन्दर इनों ने जहां की टाइप बनाया हुआ है, और पास्ते में आपको दिखा देता हूँ, आप देख रहे हैं, इस तरह का अगर आप अपने घर में लॉन बनाने का सोच रहे हैं, या गार्डन अपने घर में बियूटिफुल तो वो कुछ इंस्पिरेशन ले सकते हैं इस वीडियो से एंड एकन क्रियेट सम्टिंग ब्यूटिफुल कि इन देर हों में देखें यह गुल्दाओरी के प्लांस कितने प्यारे हैं इनके और यह क्रिस्मस ट्री भी बहुत प्यारा लग रहा है कि यहां पर देखें यह कुछ ऐसे बनाए वह यह बहुत ही प्यारा मेंटेन पार्क है और यह देखें हिबिस्कस कितना प्यारा है क्याक्टस भी है यहां पर मेरी गोल्ड्स भी बहुत प्यारे लग रहे हैं कि ऐसे बीच में स्टोन रख देते हैं तो बिल्कुल एंटीक लुक्स आ जाता है थोड़ा डेजर्टिट काइंड अफ लुक भी आप है यह देखें साल्वी आई यह मेरी गोल्ड है देखें कितने अच्छी तरह इन्होंने डेकुरेट किया हुआ इसको तो होप करता हम फ्रेंट्स आज की वीडियो आपको मेरी पसंद आई होगी तो अगर आपको पसंद आई है तो प्लीज इसे लाइक करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू बाई